चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं साथी साथ नई वीडियो की जानकारी तुरंत पाएं थैंक्यू नमस्कार दोस्तों दिस इस मौनु चोदरी वंस अगेन और आप देख रहे हैं जिंदगी जिरो कुलूमेटर आजकत जो विशे हैं जिस विशे पर हम यह विसलेसन करने जा रहे हैं वो विशे आपके सामने बोर्ड पर लिखा हुआ है और विशे ये है कि सामान्ने अफदी से ज़्यादा दिनों तक पेरियड आने का मतलब क्या होता है सबसे पहले इस बात का मतलब समझ लो अगर अपकी दिमाग में अब भी ना आया हो ये वीडियो सभी के लिए बेहद मैत्पूर्ण है जो मेरिड हैं उनके लिए भी और जो अनमेरिड हैं उनके लिए भी देखे सामाने अबदी से जादा दिनों तक पीरिड आने का मतलब क्या होता है कि मालीज ये सामाने अबदी क्या होती है पीरिड की जब किसी भी महिला को पीरिड स्टार्ट होता है तो mostly 4 दिन तक चलता है किसी को 5 दिन तक चलता है किसी को 6 दिन तक चलता है किसी को साथ दिन तक चलता है किसी को आठ दिन तक चलता है ये रेरली जाकर के होता है आठ दिन तक नॉर्मली किसी को चार दिन और किसी को तीन दिन तक भी चल जाता है ये एक नॉर्मल अबधी होती है एक नॉर्मल समय होता है एक नॉर्मल पीरड होता है जब हमारी जो मासिक अभधी होती है मासिक धर्म होता है किसी भी महिला का वो आता है वो नॉर्मली तीन दिन चार दिन पांच दिन छे दिन साथ दिन या रेरली मुश्किल से आठ दिन तक आता है अगर ये बढ़कर के लगातार 15 दिन तक पीरियड आए चोधे दिन तक लगातार पीरियड आए या किसी भी महिला को लगातार 12 दिनों तक पीरियड आए किसी को 17 दिनों तक लगातार पीरियड आए तो इसका मतलब आखिरकार होता क्या है देखिए इसके दो मतलब होते हैं mostly या तो आपकी pregnancy लगी है और लगते ही pregnancy एक दो दिन उपर निकल गए है और pregnancy खराब हो गई है pregnancy misgarage हो गई है pregnancy misgarage होने के कारण जब तक आपकी बच्चे दानी में कचरा जमा रहेगा या कोई भी clot बच्चे का कोई भी peace जब तक अंदर रहेगा तब तक आपकी bleeding नहीं रुकेगी चाहे उस bleeding को चलते हुए 15 दिन हो जाएं 14 दिन हो जाएं 17 दिन हो जाएं 12 दिन हो जाएं यहां तक की एक महिना भी हो जाए जब तक अंदर से पूरी तरीके से बच्चे दानी साफ नहीं होगी तब तक आपकी building बंद नहीं होगी या आपकी period की जो अवधी है वो बढ़ती ही चले जाएगी नॉर्मल अवधी से जादा हो जाएगी अगर आपका period मिस हो गया है एक दो दिन उपर निकल गए है माली जी कि आपको period 15 तारीक को आना था लेकिन वो period 19 तारीक को आया है और 19 तारीक से लगातार period चल रहा है और period 30 तारीक तक चला है तो आप ये समझ लेना कि आपको pregnancy कही ना कही positive होई है आपको test करके देखना चाहिए था pregnancy positive होई है और pregnancy positive होते ही miscarriage भी हो गई है ये बहुत कम से कम कम से कम नहीं तो 25% केसों में मैंने ऐसा देखा है मैं जहां काम करता हूँ hospital में मेरे पास भी patients आते हैं 25% cases में ऐसा देखा गया है कि pregnancy लगी लगते ही खराब हो गई लगातार 14-15 दिन तक bleeding चली उसके बाद में bleeding बंद होई तो इसका मतलब आखिरकार यही है कि आपको pregnancy positive होई थी लेकिन वो miscarriage हो गई अगर आपको period के चलते काफी दिन हो गए हैं 10 दिन हो गए हैं 12 दिन हो गए हैं तो आपको तुरंत ultrasound करा लेना चाहिए जिससे आपको यह पता चले कि आखिरकार हुआ क्या था इसका जो दूसरा कारण है वो होता है कि आपके जो uterus में आपकी जो बच्चेदानी है उसमें कोई ना कोई बीमारी डबलप होई है या तो उसमें inflammation हुआ है या फिर उसमें fibroid डबलप हुआ है या फिर उसमें अन्य कई तरीकी की बीमारी है जो डबलप हुई है बनी हैं बीमारी या तो uterus में बच्चेदानी में कोई रसॉली बन गई है कोई गांट बन गई है, कोई सिस्ट बन गई है कुछ ना कुछ ऐसा हुआ है ये सबसे ज़्यादा जो होता है, वो इसी में होता है कि प्रेग्निंसी लग जाती है, प्रेग्निंसी पॉजिटिव होती है, एक दो दिन मानली जी कि 15 को पीरड आना था, लेकिन 15 को पीरड नहीं आया था, चार दिन उपर निकल गए थे, हमने टेस्ट ही नहीं किया, हम समझ रहें कि आजाएगा चलो कोई दिन नहीं है, हम और रुख जाते हैं, तब जाकर के हम टेस्ट करेंगे, हमने मन में धहर लिया कि प्रेग्निंसी तो लगी गए, लेकिन जैसे 19 को पीरड आता है, तो हमारे सारे अर्मान डेले हो जाते हैं, फिर हम यह सोचते हैं कि यह ठीक है भाईया, पीरड तो आई गया है, आप तो प्रेग्निंसी है ही नहीं, लेकिन वो पीरड जब लगातार 30 तारी तक चलता है, 25 तारी तक चलता है, दो तारी तक अगले नेक्ष्ट मंत में भी चलता लगातार रहता है, तो इस ऐसे में आप यह समझ लीजिएगा, कि आपको प्रेग्निंसी लगी है, लगते ही मिस्गेरिज हो गई है, और ऐसी इस सक वहाँ पर उपलब्द है, जिसने आपका अल्टरसाउंड किया है, उससे आप यह पूछें कि क्या हमें प्रेग्निंसी लगी थी, जिसकी वज़े से हमारे साथ में ऐसा हो रहा है, तो मेरे कहने का मतलब यही है, कि सामान अबदी से ज़्यादा, अगर पीरड आता है, त आपको लगाता है, ब्लेडिंग चलने का सबसे ज़्यादा और मुखे करण यही रहता है, मेरे पास मैं यहां से नहीं, एबरोड से एक कमेंट आया था, मेरे पास मैं वाटसे परेसिमेस भी आये थे, एबरोड से साओधी से, तो उन्होंने मुझे सवाल पूछा था, और म मैंने सोचा कि एक महत्पूर्ण विसे है, हमें इस पर वीडियो बनानी चीए, तो तभी मैंने सोच समझ करके इस विसे पर वीडियो बनाई है, अगर सामान नवदी से ज़्यादा पीरल रहता है, तो आपको अल्ट्रा साओन कराने की आवस सकता है, या फिर आपको एक दो किसा कire रोका जा सकता है, अगर वो मिस हो गई है, तो आपको एक अगली सला एक अगला जायद और अच्छा कदम आपको बताया जाकता है, आपकी सिहत के हिसाप से, तो आज की इस वीडियो का मेरा उद्दे से यही था, आपको समझाना कि ऐसा ऐसा भी कभी-कभी किसी-किस इसमें हो जाता है तो आई होप ये वीडियो आपको अच्छी तरीके से समझ आ गई होगी कि ऐसा क्यों होता है कब होता है अगर आपके साथ में किसी आपके रिष्टेदार के साथ में आपके दोस्त के साथ में किसी के साथ में ऐसा हो रहा है तो प्लीज उनको गाइड कीजि कीजिएगा सेयर कीजिएगा अपने दोस्त और इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा मैं मिलता हूं किसी अगली वीडियो में किसी नई टॉपिक के साथ मैं तब तक के लिए जैहंद नमस्कार